एक्सरसाइस 13.2 का अगला कुश्चन कुश्चन नमर 9 है आप पलस क्या करना है यह दिया नहीं है कि आपको प्रिजम सित्तामतों से करना है तो इसका मतलब आप सामानी रूप से फ़र्गुला लगा तके इत कुश्चन को करना है 9 में कुश्चन में हमने 5 और 6 पार्ट इसका से लग दिया है बाकी और 2 पार्ट और 4 पार्ट जो आगे है वो रिजी है तो यहां पर आपको मैथर्स समझगा है तो कुश्चन उमर 9 में का 5 पार्ट यह दिया है एक स्रेस्टी पावर माइनस वोर इतना प्रैकि 3-4 इक स्रेस् तो किया है तो सुलूशन ही आपर किस्कास के ओगा यह दिया है यह F of x is equal to x raise to power minus 4 into 3-4 x raise to power minus 5 यह function है So dy dx, dy dx of fx, अथा कर इस फरन का आउटर ब्लांग, यह किकना होगा, that is dy dx of x raised to power minus 4, into 3 minus 4 into x raised to power minus 1. यह तो फरनों का प्रोडक्ट है, इसमें आपको प्रोडक्ट फर्मुला लगाई है, तो क्या बता है, एला फरन, जहां के कहा, dy dx of second, that is dy dx of 3 minus 4 into x raised to power minus 5, plus second function as it is 3 minus 4 into x raised to power minus 9, dy dx of x raised to power minus 4, so rather very easy, और भासान है, यह फर्श्वरिंसमें से मही है, आपको डार्यक्ट पर्मुला लगाणा है, so it is x raised to power minus 4 into, teet, यह के साथ x नहीं, यह constant, फ़र लगा, इसका ओकर प्रांट जीर होगिया, minus 4, आगे आजाएगा, x raised to power minus 5 का आओकर ने के, तो होता है, n into x की power n minus 1, so minus 5, n का आपकर लगा, into x raised to power n minus 1, so minus 5, minus 1, यह ओगा, plus 3 minus 4 into x raised to power minus 5, x raised to power minus 4 का, इसका दिएगा, minus 4 into x raised to power, minus 4, minus 1, so यहां से, यह 20 होगिया, so 20 into x raised to power, minus 4 and minus 6, so it is x raised to power minus 10, and plus, यहां से, 25 का आपकर लगा, so that is equal to minus 12, 3 into minus 4, x raised to power minus 5, or minus 4, minus 4, that is plus 16, into x raised to power minus 10, minus 5, minus 5, minus 5, so it is 20 into x raised to power minus 10, minus 12 into x raised to power minus 5, plus 16 into x raised to power minus 10, here come on over, so let's have said, so that comes out to like, and 6 into x raised to power minus 10, minus 12 into x raised to power minus 5, so that will be the final answer, that is the derivative of this given function, अब कुस्यों नम्र नाइब का, यह 6 और यहां से, आपकर नम्र नाइब का, fx is given as, 2 upon x plus 1, minus x squared upon 3x minus 1, यह पना है, fx की रही जो दिया है, बोर यह 2 upon x plus 1, minus x squared upon 3x minus 1, so d by dx of f of x is equal to, d by dx of 2 upon x plus 1, minus d by dx of x squared upon 3x minus 1, यह, so इन दोनों में ही आप जो आप जो आप, पोशेंट मेफ़ड भाग बिदी से कर सकते हैं, अगर सिंगे x होता यहां को उंबद रहे जाते हैं, तो आपको पोड़क्त रूरी रहा देते हैं, यहां को x plus 1 है, यहां 3x minus 1 है, इसलिए, अगर आपको उंबद रहे जाएंगे, तो भोगी पॉस्किल होता है, लेकिन फिर मों निद फल्लों का उपलन हो जाता है, वो आगे की क्लास में खड़ेंगे, वो आप प्रती स्थापन से कर सकते हैं, x plus 1 का कोई मान लग दो, ऐसे कि x minus 1 की कोई लग दो आपके, तो यहांबर हम दो इसको पोशेंट मेथड अमारे पास है, भाग दीजित हो फल्लों के भाग फल का आउटिल गुडान क्यासे कर दो होता है, तो वहीं पॉपले यहांगे तो होता है हर का पल्ग, मता है x plus 1 का हो जाएगा, हर जहांगे तान दीजित है, अंस का अउगर d by by d x और होता है गाग, माइनस, बेगे, फिर अंस जहांगे काद d by by d x यह दो होता है, इसी करीड के से, माइनस इसमें, तो दीजित होता है, 2x-1 का ओल स्वाइर हार जहां के थां 3x-1 दीई वेतर ने जहां के थां करीवें कि और एक्स स्वाइर है यह हां साह आ ओल माइनस अन साहँ के थां आ फां और हम आदे द्राइख आपको लगायों यह प्रिणोमेने लेटर में यह इसना इसक्वायर आजाता है फिर यह जहां के थाँ अंस्काव कर गणां, माइनिस अंस्काव कर गणां वह फक्रण गणां वह इक्वाद है, यह D by by D X is of 2 यह 3 from X है इसमें X की बोही गणां में यह इसका ओको, यह constant हो गिया, constant kya ओका ओका पुलां, should be आए, should into x plus 1, पूला हो जरो, पूल, minus 2 into, x plus 1 का ओका ओका ओका, x का ओका ओका ओका, x का 1 बाल, जर्योर का ओका बाल, 0, divided by, x plus 1 ओका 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 ओका, 3x-1 का होल स्कायर, ठीके, और 3x-1 ये जानके का, x स्कायर का उकल कुलां, 2x युदा, ठीके, x स्कायर का, 2x, n into x की पावर, n-1 से, ठीके, और माइनस x स्कायर, जानके का, 3x-1 का उकल कुलां, 3 बाहर आ जाएगा, x का उकल कुलां, 1 हो जाएगा, बिन प्रेकेट इस 3 to 1, और माइनस इस 1 का उकल कुलां, इतना होगा, 0, क्यांकि 1 x से पुक्त है, उसका वो चंस्टेंट है, उसका उकल का उगया, 0, का 6x स्कायर निष 002, X से, और माइनस 2x, और माइनस 3x स्कायर लक handed, ए volcano, 3x minus 1 all is so finally आपको क्या मिनने वाला है minus 2 upon x plus 1 all is 5 6x square minus 3x square that is equal to 3x square minus 2x all divided by 3x minus 1 all is 5 so that will be the answer यह आपका answer होगा आप चाहे तो इसको आगे भी solve पर सकते हैं जैकि no need to solve from this system question number 10 इस प्रतार से है प्रथम सिधान्तों से cos x का आउकलस ज्याद करना है cos x का आउकल ज्याद करना है प्रथम सिधान्तों से प्रथम सिधान्तों से ज्याद आप आउकलस प्राथ करनेगे तो वो basic formula बन जाएगा फिर अगले questions में उनका formula की तरह से आप प्रियोग में ला सकते हैं तो यहाँ पार हमारे पास जो function दिया है वो है f of x is equal to cos of x यह है अगर हम चार्ख x के मान में थोड़ा सा परिवर्षण करते हैं अब हाथ x को बढा करके x plus h का देते हैं है, so we have f of x plus h is equal to cos of x plus h. ये f of x plus h का मान हो गिया, अब अप्लाएं बासिक फॉर्मुला, d by dx of fx is equal to होता है, limit h tends to 0 f of x plus h minus f of x divided by h, here formula, first principle is clear, so this is limit h tends to 0 f of x plus h the value over h, cos of x plus h, minus cos of x, divided by h, and that is equal to limit h tends to 0, now applying cos c minus cos d, this is equal to 2 sin c plus d by 2, so c plus d 2x plus h by 2, 2x plus h by 2, or into sin d minus c, either take here minus sin, or d minus c by 2, so d minus c by 2, this is d, this is to add what I am doing, kya ayega, minus h ayega, so minus h by 2, or divided by h, in the next step, take this 2, below h, h ke now, this is equal to, limit h tends to 0, yes, here, here, minus sin of 2x plus h by 2, into sin h by 2, divided by h by 2, is 2, sin minus theta, is minus sin, abh aap ko, prateek step ka limit leya sakte, taking this together, is enough, x saat leya, so sin theta upon theta, theta tends to 0, so sin theta upon theta, limit theta tends to 0, that is equal to 1, y Jake so sin theta upon theta, limit theta tends to 0, that यहां से आप देखे h की वैलू 0 हो जाएगी दिमित ने ही आएँ से तो यहां से minus sin 2x upon 2 that is equal to sin x इसकी लिमिट और इसकी लिमिट इसकी लिमिट इसकी होगा इसकी होगा इसकी होगा इसकी होगा 1 तो फाइनली आपको जो अंसर लेला वो आगा d by dx of cross of x is equal to minus sin of x यह पर्थम से धांकों से cross x का डेलिमिट इसे अब कुश्चन नमबर 10 का ही 1st part या 2nd part माल लेते हैं पर्थम से धांकों से sin x ता होगलस जाती है ऐसा क्यों करने जा रहा है जोगी कुश्चन अपर 11 में आपको बिविन फ़लंज हो दिये हैं वहाँ पर sin x भी आया है 10 x भी आया है तो यह इसके लिए आपको यह भी formula 10 x का भी outclass हम लोग नाप करें set x का भी outclass set x का भी outclass बाद करें एक सारे formula हम लोग उत प्रमिदी की correct है होगी तो यह आपर sin x का outclass बाद कर भाद कर भाद कर भाद कर भाद कर से यह आप करें जाने solution f of x is equal to sin of x f of x plus h this is equal to sin of x plus h so d by dx of sin of x is equal to limit h tends to 0 f of x की जवेपर आजाएगा sin of x plus h minus f of x की जवेपर sin of x divided by h so it is equal to limit h tends to 0 2 sin c minus sin d 2 pos c plus d by 2 into sin c minus d h by 2 divided by h so this is equal to this 2 coin by 2 by x so that is limit h tends to 0 cos of 2x plus h by 2 into sin h by 2 divided by h by 2 okay तो अब इस इतने कालिके डिवान हो गया और यहाँ है जीपरिटो 0 तो cos 2x cos of x तो यहाँ पर आपको formula दिए d by dx of sin x is equal to hithna cos x तो SYNX का हाउकल्गंत ये अउत्लस पॉस एक्स हो किसी प्रितार 10 रे 3 प्रे क्ये फाइट को हम ऐसे ले लेते हैं मनलू हमको कैण सु आउकलउन भी अजो Fx इकल तो चैलएक्स है सभेडी इकल्टु SYNX हाउन पॉस एक्स ये हो गया और अब आभाम इसमें बजाय प्रखम संधांकों के आपने पोसेंट के मैध्यम लगा सकते है आकका सुक्या सकते हूं की संवाइगस का आपका बॉपरस रिकाल चुब हूं स्वाह भी इपाइगस आपना डिदिक कुछ प्रसक्ष हूं होल इस पह अर जांके ताम अंस पा होते लगी है माइनस अंस जांके ताम अंस पा होते लगी है so that is equal to cos x sin x पा होते लगी है cos x minus sin x and cos x पा होते लगी है minus sin x divided by cos x abu this is equal to cos x plus sin x which is equal to 1 here हो गया cos x plus sin x upon cos x okay so यह हो गया इपर 1.1 upon cos x is equal to cos x so d by dx of n of x is equal to cos x so d by dx of n of x is equal to cos x upon sin x और division method से ही आपको इसी तरह से solve कर्दे हुए आप cortex कर्दे है ठीके तो d by dx of cortex that is that comes out directly आप याज रखकी है that is equal to cos x minus cos x cortex का calculus होता है minus cos x जैसे 10x का था sec square x उसी प्रिकार से cortex का calculus होता है minus cos x the same method इसी method से बस यहाँ बदल जाएगा और वो आपको division method से आपकी और इस difference में अगला कुछ चरता है और चाहे इसका चौता पाहिए वो है आपको इतालना है d by by dx of sec x d by by dx of sec x basic formula आप जान चुके sin x और pos x आप जानते है the sec x को आप रिख सकते हैं 1 upon pos x so that is equal to 1 upon pos x now you can apply the division method as percent formula so this is equal to यह हर का पार्ग हर जहां के तहां अंस का आपकलन d by by dx of 1 minus 1 as it is d by by dx of pos x यह इस मेज़द से तो यह बन का आपकलन 0 होगया 0 into pos x pos x that is equal to 0 minus pos x star आपकलन minus sin x divided by cos square x so this is equal to sin x upon pos x into 1 upon pos x sin x or pos square x is pos x two bar sin x upon pos x into 1 upon pos x and this is equal to sin x and this is equal to sin x upon pos x 10 x and 1 upon pos x is sec x okay so d by by dx of sec of x that comes out sec of x into ten of x so here formula का तुला हुआ d by by dx of sec x in the same fashion procedure in the same method आपकला राफकलन से तुला हुआ d by by dx of pos x d by by dx of pos x this is equal to d by by dx of and of course sin x और तुपल उसी तरह से आपको यही मेजर लगाएं ले and finally you have minus pos x into part x यह formula आपको लेगा d by by dx of pos x hota है minus pos x into part x इस यह कंबल व्याना के हमने 3 part देएं पहला part देएं 6 part देएं 7 part देएं सबी pos x आपको संड़ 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 आपको इरे इरे कंद पोस्टन मिलेंगे work में पहुंची इसका डेएं आपको लोगा पार आपको आपका आरति पर दंत हो खोला आपको इस्तियमा टाद है सबस्क्रण और को इरे लिक्तल थे नियान ने पते होbourg आगे बढ़ते जाहिए, देखें होता क्या क्या है, तो fx is equal to x, sin x into cos x, तो dy by dx of fx आप तो रिकाल आए, that is dy by dx of sin x into cos x, यह प्रॉडक्त पू फॉर्मूला लगा दीजिए सुरें, तेखें, आप पुर्थम से ठांकों से भी किया जा सकता है, लेकिन चाब तक, यह कुस्टन में दिखा ना हो, कि आप प्रॉफम से ठांकों से करिये, तब तक आप को फॉर्मूला ही लगा ही, क्योंगी प्रॉफम तो सी ठांकों से कुस्टन बढ़ा हो जाएगा, तरसार बगेना भी करने पढ़ते हैं, अभी तो यह प्रॉफम से ठांके भी सरल पाइट कलने अपने पढ़ा है इसके बाद आप कर्प्रॉफमों में भी जायेंगे लगगोरी की फोलों में जायेंगे जायेए उनका भी उतल साफको है, तो पैला फॉरत आरव में जाये, तहांट कि स्ञ or plus, second function as it is, d y by t x law, plus. Here, sin x into pos x, that is equal to minus sin x, or plus, pos x or sin x, that is equal to pos square x minus sin square x, and this is equal to pos 2 x. Okay, so, sin x into pos x, that is how close, pos 2 x. Second part, sixth part, d y by t x of 5 sin x, minus 6 square x, plus 7, so, it is easier, here, 5 sin x, plus x, minus 6, plus x, plus x, plus x, minus sin x, and 7 x is free, and constant work, so, that is equal to, 5 cos x, plus 6 sin x, this is your final answer, or is the, 7 to 5, so, d by t x of, 2 x minus 7 x, that is equal to, 2 bar, 10 x ka derivating bar, set square x, minus 7, and set x ka, order, abhi abhi, aam, and constant work, set x into, 10 x, so, aamko, pundari, answer, as you., making sure, that's just to help, Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.